भारत के प्रधानमंत्री के रूप में तो मैं स्वागत करता ही हूँ लेकिन कल आप जहां जाकर के आए हैं उस उत्तरप्रदेश से मैं लोकसभा का प्रतनेदी हूँ तो इसलिए भी मैं विशेश रूप से आपका आधर पुर्वक स्वागत करता हूँ हमारे देश में हिंदू परंपरा में एक मान्यता रही है कि जब कोई तिर्थ यात्रा करके आता है अगर उसको आप नमस्कार करते हैं तो तिर्थ यात्रा में जो पुन्य उसने कमाया है उसका कुछ हिस्सा नमस्कार करने के वाले को भी मिलता है तो मेरे लिए खुशी है कि आप सब एक अनमोल सांसकूतिक विरासत की तिर्थिहात्रा करके आए है और आज आपके दर्शन का मुझे मुका मिला तो जो पुन्या आप कमा क्या लाए है उसका छोड़ा हिस्सा मुझे भी मिला है आप मुझे ज़्यादा भागेशाली है क्योंकि मैं इस बार के कुम्ब मैं अब तक जा नहीं पाया हूँ आप होकर क्या है लेकिन मैं कल जाने वाला हूँ शाहिद ही कोई ऐसा कुम्ब होगा जब से मैं समझने लगा हूँ कि जहाँ मेरा जाने का सोभाग ना बना हो कल भी मैं जाऊंगा कुम्ब का मेला जब तक महां जाते नहीं है तब तक अंदाज नहीं आता है कि कितनी बड़ी विरासत है ये और हजानों वर्ष से निश्चि डे टाइम के अनुसार टाइम टेबल के अनुसार ये चल रही है कोई इनिविटेशन कार्ड नहीं होता है न कोई गेस्ट होता है न कोई होस्ट होता है फिर भी मागंगा के चर्णों में और जहां भी कुम्ब होता है वहां सारे देश के और दुनिया के दिर्थियात्री वहां पहुंचते है ये असामान्य चीज है कि किसी भी प्रकार की कागर, चिछी, पत्र के बिना हजानों साल से लोग यहां पहुंचते है और आप जिस कुम्ब को देखकर के बड़े प्रभावित हुए है आपके मन को वो छू गया है लेकिन ये भी आपको पता हो कि पुर्णकुम्ब नहीं है अर्दकुम्ब की अगर यह ताकत है तो जब पुर्णकुम्ब होगा वो कैसा होता होगा जिसका आप अनुमान लगा सकते है सांस्कृतिक रूप से भारत में एकता को बहुत बड़ा बल दिया गया है ये समागम अब एक प्रकार से spiritual inspiration के लिए तो है ही है लेकिन ये social reformation का moment का हिस्सा है एक प्रकार से ये उस जमाने की पंचायत है उस जमाने की जो भी democratic frame होगा क्योंकि समाज जीवन में काम करने वाले spiritual leaders हो social leaders हो academicians हो वे तीन साल तक अपने अपने एक शेत्र में ब्रह्मन करते थे लोगों से मिलते थे संबाद करते थे और तीन साल में एक बार छोटा कुम्भ होता था वहाँ सब अपने बैट करके 40-45 दिन तक विचार भी मश करते थे हिंदुस्तान के किस कौने में क्या चल रहा है और उसमें से कोईन कोई बात ताय करते थे और बारा साल में एक बार बारा साल के पिरिड का पुरा रिव्यू करके बारा साल के बाद समाज को किस प्रकार के गाइडन्स की जरुवत है समाज में कौन से बढलाव की जरुवत है एक प्रकार से परफेक्ट डेमोक्रिटिक सिस्टिम था कि नीचे से उपर इन्फरमेशन जाती थी और सोशो पॉलिटिकल रिलिजिस लीडर्स इंक्लूडिंग किंग्स राजा महराजा भी उसमें रहते थे और इस विचार विमर्स में से आगे का बारा साल का रोड में प्तै होता था और हर तिन साल पर उसका डिव्यू होता था ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है जो दुनिया के सामने कभी आई नहीं आपने इस बार भी देखा होगा कि इस कुम के मेले में भी कोईन कोई सटीक सोशल मेसेज था सर्व सामान्य की भलाई के लिए मेसेज था और वहाँ पर आपने कोई भेद्वाव नहीं देखा होगा हर कोई गंगा का अधिकारी है गंगा में डुपती लगाता है अपने आस्था के अनुसार अपना किरिया कराब करता है टूरिजम का एक डेस्टिनेशन इसलिए बनने जा रहा है क्योंकि विश्वा एक शांति की तलाश में है व्यक्तिके जीवन की आपाधापी से भी वो कुछपल अपने लिए अपने इटर्नल के लिए बिताना चाहता है धान, वैभव, सम्रुद्धी, बढ़िया, होटल ये सारी चीजें उसको प्रभावित तो करती है प्रेरित नहीं करती है उसको इंप्रेशिव वर्ल्ड से वो उप चुका है वो इंस्पाइरिंग वर्ल्ड की खोज में है और आपने कुम्भ में वनुभव किया होगा कि भवतिक संपदा की कमी के बाउजुद भी एक अंतर मन के आनन को कैसे खोजा जा सकता है संजोया जा सकता है और उसे जीवन की राव बनाई जा सकती है वो आपने भली भाति अपने आखों से देखा होगा और मुझे विश्वास है कि जब आपने अपने देश जब लौटो गे तो महाँ भाति-भाति के लोग आपसे पूछेंगे क्या के था क्या क्या एक नदी के अंदर डुपकी लगाने के लिए आप इतना खर्चा करकर के चलेगे वहाँ कई लोगों का स्थर होता है वह इसमें क्या है लेकिन जब आप वहाँ का द्रश्य देखोगे और मेकसिप अरेजमेंट भारत की और गनाइजिंग केपसिटी का लेवल क्या है यह अपने आप में अपने अनुफ़क किया होगा मुझे बताया गया कि डेली बहाँ हजारों की तादाद में मिसिंग परसन या मिसिंग चाइल्ड की इन्फरमेशन सेंटर पे आती है क्योंकि इतने करोणों लोग होते है तो कभी एकाद बच्चा हाथ से शूट जाता है कोई बुजूर रह जाता है फिर इतने मेले में पता नहीं चालता है बहाँ इतना परफेक्ट मेकानिजम है कि घंटे दो घंटे में वो मिसिंग की कंप्लेन आते हैं उसको खोच करके उसके परिवार से मिला दिया जाता है कोई कल्पना कर सकता है हर दिन गंगा के तड़ पर एक प्रगार से यूरोप का एक देश इखटा होता है डेली और सारी व्यवसाएं मेक्सिप अरेजमेंट में हो रही हैं याने जो मेनेजमेंट के स्टूडन्स है यूनिवर्सिटी है उनके लिए एक के स्टड़ी का मिशे है कि इतनी बड़ी मात्रा में लोग अपना अपने तरीके से आये है अपनी आदतों को ले कर कायै अपनी भाशा को ले कर काये है लेकिन एक ऐसी ववस्ता जो सबको कैटर कर रही है सबको समाल पा रही है और सबकी आशा पेक्षा को पूरी कर रही है यह अपने आप में मैनेजमेंट की दुनिया की एक बहुत बड़ी गटना है और विश्व का इस तर ध्यान जाएगा और मैं भारत के विदेश मंतराले का पिश्रेश करके सुष्वाजी का रदय से भेनंदन करता है कि जो कुम्ब का मेला याने इतनास इसको लगता था आप ठीक है लोग आते हैं जाते हैं लेकिन इसका एक स्वामाजी सवरूप होता है उसका एक मैनेजरियल एस्पेक होता है उसमें आधुनिक्ता होती है टेक्नलोजी होती है ववस्ता होती है और स्रद्धा भी होती है सास्कुतिक चेतना भी होती है ये अधभूत मिलन का कारकम दुनिया के लोगों ने जबाद देखा है और भारत ने इस प्रकार का ये पहला प्रयास किया है आपने आकर के हमारे इस प्रयास को सफल बनाने में बहुत बड़ा योगदान दिया है इसलिए आप भी अभिनंदन के अधिकारी हैं आपका भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता है भारत में जिस प्रकार से भारत की जो सांस्कृति विरासत है ये विश्व को आकरसित करने का अभूत पुर्वस सामर्थ है उसमें और हम इस पर प्रतिबद्ध है कि इस प्रकार की योजनाओं के द्वारा हम दुनिया को भारत की समहान विरासत के साथ भी जोड़ना चाहते हैं और मुझे विश्वास है कि विश्व भारत की आधुरिक भारत की भी पहचान करेगा और अनमोल विरासत से भी भारत से दुनिया परिचित होने के लिए पहास करेगी आने वाले दिनों में हमारी याँ पार्लामेंट की इलेक्शन होने वाले हैं जैसा कुम्ब का मेला उसकी मेनेजमेंट मेक्सिप एनेजमेंट्स वहां का पुरा टेक्नोलोजी के द्वारा व्यवस्ता हैं यह अपने आप में एक आकर्षन का केंद्र है वैसे ही more than 800 million लोग वोट करें निश्पक्षता से वोट करें उसका पूरा जो मेकनिजम है दुनिया का सबसे बड़ा यह चुनाव होता है दुनिया का सबसे बड़ा और मेरे तो प्रयास रहेगा मैंने इलेक्षन कमिशन से भी कहा है कि विश्वा का हर देश भारत का इलेक्षन टूरिजम के लिए निकले हिंदुस्तान के टूरिजम को देखे और सिर्फ वोटिंग के दिन नहीं कोई मार्च महिने में आए कोई मार्च के सेकंड विक में आए कोई मार्च के थर्ड विक में आए कोई अप्रिल में आए कोई मही में आए लगातार दुनिया के हर देश के दो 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 प्रतिनिती हर हपते यहां हो हजारों की ताधार में विश्व के लोग आए कि भारत में डेमोक्रेसी कितनी लोगों के रगों में है भारत में गाउं में बैठा हुआ व्यक्ति भी किस प्रकार से देश की चीजों की समझ रखता है किस प्रकार से देश के समझ में निर्ने करता है विश्व के लिए भारत का चुनाव अपने आप में अजूबा है अगर मेरे कुम्ब की बड़ी ताकत है जो मेनेजरियल के अपसेट को प्रतसित करता है तो मेरे देश के चुनाव की रचना, चुनाव का आयोजन और इतना बड़ा democratic participation विश्म में democracy में विश्वास करने वाले उन लोगों के लिए भी direction commission initiate करें हमारी विदेश मंत्रा ने उनको पुरी तरह से मदद करें और दुनिया भर की university, दुनिया भर के students, दुनिया भर के Democrats ये सारे लोग जो लोगतंतर में विश्वास करते हैं वो आने वाले दिनों में लोगतंतर का जो कुम्भ होने वाला है उसे भी हाँ आए देखे और भारत के सामान ने मानवी का लोगतंतर के प्रती commitment जो है भारत के सामान ने मानवी का मानवी मुल्यों के प्रती जो commitment है उसको अपने आँखों से देखे और दुनिया के संदेश दें कि भारत हम जो सोचते हैं, जो सुनते हैं किसी की नजर से जो देखा है हमने अपनी नजर से एक दूसरा हिंदुस्तान देखा है, असली हिंदुस्तान देखा है, सामर्थवान हिंदु देखा है, हिंदुस्तान देखा है, और विश्व को कुछ देने का सामर्थ रखने वाला हिंदुस्तान देखा है, आपने जब अक्षय बुर्ट देखा होगा, भारत के लोगों के लिए अक्षय वुर्ट एक स्रधा का कारण होगा लेकिन मान दीजे उस स्रधां से आपको परिचे न भी हो तो आपको इतना तो पता चलेगा कि ये देश कितना प्रक्षूती प्रेमी है कि हजारों साल से एक ब्रक्ष के पती इतनी हास्ता रखने वाला जो समाज पैड और पाउधे को में में भी परमात्मा देखता है अगर उस समाज को कोई समझे तो विश्व को कभी क्लाइमिट चेंज और ग्लोगल वार्मिंग की समझे जेलनी नहीं पड़ती अगर इन बातों को हम पहले से समझे वो सिर्व एक ब्रक्ष के दर्शन नहीं थे भारत के लोग साथ उसके माइथोलोजी जानते हैं भारत के लोगों के लिए वो होगा लेकिन जो माइथोलोजी को नहीं जानते हैं उनके लिए ये सामर्द है कि हम पौधे में भी परमात्मा देखते हैं और हम प्रकुती के प्रती इतने सहजीवन के अब्रस्त है सहजीवन के साथ साथ प्रकुती के प्रती अपार सद्धा रखने वाले लोग हैं जो मानव जात की बहुत आनिवारियता है आज प्रकृति के साथ संगर्ष के कारण मानव जाट जो संकटों में फसी हुई है उससे निकलने का रास्ता भी इसी महान परमपरा ने दिया है चाहे अक्षय बुरिट का दर्सन हो नदी के प्रती सद्धा की बात हो अप्टू डेट मैनेजमेंट की बात हो किसी भी पहलू से देखें दुनिया के लिए एक केस्टरी है, उनिवरसिटी के लिए केस्टरी है और भारत के प्रति आकर्षन बढ़ाने के लिए भारत की नमान परमपराएं, मानुझात के कल्यान का रास्ता दिखाने वाली परमपराएं हैं इस दृष्टी से भी बड़ा महत पपुन है ऐसे महत पपुन अवसर पर आपका आना मेरे लिए भौती गर्म का विशह हैं आनन का विशह हैं मैं फिर एक बार आप सब कर रुदे से स्वागत करता हूं और जितना भी समय आपका यहां पिताने का मोका मिलेगा आप जुरूर भारत को जानने समझने के लिए उस समय का उपयोग करेंगे और अपने देश में जा करके दुनिया को बताएंगे कि आपने जो सुना है उससे हिंदुस्तान कुछ और है हिंदुस्तान कुछ अधीक है आप जो हिंदुस्तान जानते हो पूरातन जानते हो यह हिंदुस्तान है जो आने वाले दिनों में भी मानवजाद को दिशा देने का सामर्थ रखता है आप सच्चे अर्थ में भारत इस महान परंपरा के अंबैसेडर बन करके वापिस लोटेंगे यही मेरी आपश्रप को सुखकामना है बहुत बहुत धन्यवाद